क्योंकि मैं यहोवा बदलता नहीं, इसी कारण हे याकूब की संतान तुम नष्ट नहीं हुए। Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में। और जैसे कि परमेश्वर का वचन मलाकी की किताब उसका तीन अध्याय और छह पद में कुछ इस प्रकार से कहता है, क्योंकि यहोवा कभी बदलता नहीं है।
Amen. Hallelujah.
हम एक ऐसे परमेश्वर पर भरोसा करते हैं जो कभी भी बदलता नहीं है। वो युगानुयुग एक समान है, वो कभी भी बदलता नहीं है। उसने जितने वादे किए हैं वो अपने वादों पर कायम रहता है। वो कभी भी अपने वादों से पीछे नहीं हटता, वो कभी भी झूठ नहीं बोलता, क्योंकि परमेश्वर कभी भी बदलता नहीं है।
Amen. Yes. Amen.
वो हमेशा हमेशा एक जैसा है। और आज हम देख रहे हैं कि परमेश्वर का वचन याकूब की संतान के लिए कहता है कि हे याकूब की संतान, क्योंकि मैं यहोवा बदलता नहीं हूं, इसलिए हे याकूब की संतान तुम नष्ट नहीं हुए।
Amen.
अगर मैं बदल जाता तो तुम नष्ट हो जाते। दूसरे शब्दों में यदि हम देखें तो परमेश्वर इस प्रकार से कह रहा है वचन कि यदि मैं बदल जाता तो तुम नष्ट हो जाते।
Hallelujah.
दोस्तों, हम यहां पर देखते हैं जिन लोगों के विषय में परमेश्वर का वचन बातचीत कर रहा है, उन लोगों ने परमेश्वर के व्यवस्था के विरोध में गलत गलत कामों को किया।
Yes.
परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन उन्होंने किया। बहुत सारे गलत गलत कामों में वे लोग लिप्त हो गए।
Yes.
जो व्यवस्था में मना था वो उन कामों को करने लगे, परंतु परमेश्वर ने उन्हें फिर भी नष्ट नहीं किया।
Yes.
और यदि आप सात पद पढ़ेंगे तो परमेश्वर का वचन कहता है कि तुम मेरी ओर फिरो तो मैं फिर तुम्हारी ओर फिरूंगा।
Yes. Amen. Hallelujah.
परमेश्वर उन्हें एक और मौका दे रहा है। परमेश्वर जानते हैं कि इन्होंने इतने सारे गलत काम किए, परंतु फिर भी परमेश्वर कह रहे हैं कि तुम मेरी ओर फिरो तो मैं तुम्हारी ओर फिरूंगा। एक मौका परमेश्वर उन्हें और दे रहे हैं। क्यों परमेश्वर उन्हें एक मौका और दे रहे हैं? यदि आप गिनती की किताब उसका तेईस अध्याय उन्नीस पद पढ़ेंगे तो वहां पर परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है।
ईश्वर मनुष्य नहीं कि झूठ बोले और ना वह आदमी है कि अपनी इच्छा बदले। क्या जो कुछ उसने कहा उसे ना करे? क्या वह वचन देकर उसे पूरा ना करे? आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है ईश्वर मनुष्य नहीं है कि झूठ बोले, वादा करे और उस वादे से मुकर जाए।
Yes.
नहीं, परमेश्वर ऐसा नहीं है। उसने जो वादे किए हैं उन्हें वो निश्चय पूरा करते हैं।
Amen.
और आप जानते हैं परमेश्वर ने अब्राहम से वादा किया कि मैं तेरी संतानों को आशीषित करूंगा, मैं तेरे वंश को आशीषित करूंगा।
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
तो परमेश्वर अपने वादे से कैसे मुकर सकता है? परमेश्वर नहीं मुकर सकता, क्योंकि परमेश्वर कहते हैं कि वो मनुष्य नहीं कि झूठ बोले, अपने वादे से मुकर जाए।
Yes.
नहीं, वो मनुष्य नहीं है।
वो ऐसा नहीं है कि वो अपने कैरेक्टर को बदल दे।
Yes.
वचन कहता है कि परमेश्वर कभी बदलता नहीं है। यदि उसने अब्राहम से वादा किया कि मैं तेरी संतानों को आशीषित करूंगा तो वो निश्चय आशीषित करेगा, क्योंकि जब उसने आशीष देने का वादा किया है तो वो निश्चय उन्हें आशीष देगा।
Hallelujah. Hallelujah, man.
इसीलिए तो परमेश्वर का वचन उन्हें दूसरा मौका दे रहा है कि तुम मेरी ओर फिरो तो मैं तुम्हारी ओर फिरूंगा। हालांकि परमेश्वर जानते हैं इन्होंने बहुत सारे गलत काम किए हैं, मेरी इच्छा के विरोध में इन्होंने काम किया है, परंतु परमेश्वर फिर भी अपने वादे पर टिके हुए हैं, अपने वादे को पूरा करने के लिए तैयार हैं और परमेश्वर उन्हें फिर से आशीषित करना चाहते हैं।
Yes. Hallelujah. Yes.
इसलिए परमेश्वर उनसे कहते हैं कि मैं यहोवा बदलता नहीं हूं, इसलिए हे याकूब की संतान तुम नष्ट नहीं होए।
Hallelujah.
परमेश्वर का वचन विलाप गीत उसका 3 अध्याय 22 पद में कहता है कि हम मिट नहीं गए, यही तो परमेश्वर की महाकरुणा का फल है।
Hallelujah.
उसकी दया अमर है, उसकी जो करुणा है वो अमर है, युगान युग की है।
Amen.
क्योंकि क्यों?
Yes.
क्योंकि वो बदलता नहीं है, क्योंकि वो हमेशा हमेशा एक समान रहता है।
Yes.
इसीलिए तो उसने हमें नष्ट नहीं किया, क्योंकि वो अपने वादे पर कायम है।
Hallelujah.
यही तो परमेश्वर की महाकरुणा का फल है। सो दोस्तों, आज शाम में मैं आपसे कहूंगा कि आप एक ऐसे परमेश्वर पे भरोसा करते हैं जो कभी भी बदलता नहीं है।
Yes.
उसने जो वादे आपसे किए हैं, जो वादे बाइबल में उसने आपसे किए हैं, वो निश्चय आपके जीवन में पूरा करेगा किसी भी कीमत पर।
Yes.
वो हमेशा उन वादों को पूरा करेगा। इसलिए आप परमेश्वर के वादों को पकड़े रखें, परमेश्वर के उन वचनों को पकड़े रखें, उन पर भरोसा रखें।
Hallelujah.
वो निश्चय उन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेगा जब आप उन पर विश्वास करेंगे।
Yes.
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे, आमीन।
Amen.
दोस्तों, इस समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों के जीवन में काम कर रहा है जो उसकी ओर फिर रहे हैं, जो उस पर भरोसा रख रहे हैं, जो उसके वचन पर भरोसा रख रहे हैं।
Yes.
उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें। और यदि आपका कोई भी प्रार्थना निवेदन है तो आप हमें इस वीडियो में कमेंट्स करके भेज सकते हैं। हमारे WhatsApp नंबर पर, इंस्टाग्राम में और फेसबुक में अपने प्रार्थना निवेदनों को आप भेज सकते हैं। हमारे प्रेयर सेंटर में आप फ़ोन करके अपने लिए प्रार्थना करवा सकते हैं। हमारी पूरी टीम आपके लिए प्रार्थना करेगी।
जय मसीह की। मेरी गवाही ये है कि मैं हमेशा अपने बॉडी से, अपने शरीर के हर परेशानी, दुख दर्द से परेशान रहती हूँ। मैंने इस प्रार्थना को सुनना जब से शुरू किया, मेरी हर बीमारी, हर तकलीफ़, हर प्रकार की दर्द मेरे शरीर से दूर होती है। मुझे बहुत विश्वास है, मैं जब भी तकलीफ़ में होती हूँ, कष्ट में होती हूँ, दर्द में होती हूँ, मैं हमेशा यहाँ पर भाई मसीह और pk masih और Sis Amrita के पास मैं WhatsApp के द्वारा प्रेयर भेजती हूँ, अपनी तकलीफ भेजती हूँ, जो भी परेशानी होती हो उसको भेजती हूँ। वो हमारे प्रेयर्स को सुनते हैं और तुरंत रिप्लाई भी करते हैं और मुझे बहुत दिल में शांति, सुकून और बहुत ही विश्वास और बढ़ जाता है। और ये प्रेयर मेरे लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। मैं इस प्रेयर को हमेशा मॉर्निंग में सुनती हूँ और कभी-कभी रात में भी। और इसके लिए मैं ईश्वर को धन्यवाद देती हूँ। उन्होंने हमारे परिवार को, हमको हर दुख तकलीफ से बचाया, हम पर आशीष किया है। प्रभु के धन्यवाद। बहन Amrita और सिस्टर pk masih की पूरी टीम को धन्यवाद जो हमारे लिए प्रार्थना करते हैं दिन रात। सभी को धन्यवाद देते हुए मैं पिता ईश्वर को फिर से कोटि-कोटि धन्यवाद देती हूँ। जय मसीह की।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम में और सुंदर सी गवाही को सुनकर हम उत्साहित हुए हैं। जैसे प्रभु यीशु मसीह ने इनके जीवन में आश्चर्यकर्म किया, ऐसे ही परमेश्वर प्रभु आप सबके जीवन में भी करना चाहते हैं। सो प्रभु इस गवाही के द्वारा आप सबको आशीष दें। आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर शाम में परमेश्वर से प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं हमारे जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर समय के लिए। प्रभु धन्यवाद करते हैं प्रभु कि तू कभी ना बदलने वाला परमेश्वर है पिता, तू हमेशा युगानुयुग एक समान है परमेश्वर पिता।
Yes, thank you.
इसलिए प्रभु हम सब मिलकर प्रभु तेरी तारीफ करते हैं, तेरी आराधना करते हैं, तेरी बड़ाई करते हैं, प्रशंसा करते हैं।
Amen.
सच में मेरे प्रभु तू बढ़े पिता, तू बढ़े प्रभु और हम घटे पिता परमेश्वर।
Yes. Yes.
मेरे प्रभु हम तेरी बड़ाई करते हैं पिता, धन्यवाद करते हैं।
Mm.
दिन भर में सुरक्षित रखा, हर एक कामों में सहायता मदद किया, हर एक अपराध से बचाया प्रभु, हर एक दुष्ट की योजनाओं से बचाया, हमें सेफ एंड प्रोटेक्ट किया प्रभु, आपका धन्यवाद करते हैं।
Yes. Oh.
यदि आज दिन भर में जाने अनजाने में पिता तेरे लोगों से प्रभु हम सबसे यदि कोई भी गलती और गुनाह तेरे विरोध में हुआ है, तेरी व्यवस्था के विरोध में हुआ है, तो पिता मेरे प्यारे अब्बा हमें आप क्षमा करें प्रभु, हमारे गुनाहों को माफ करे प्रभु, हमें पाक साफ करे परमेश्वर, और हमें फिर से एक नया मौका दे प्रभु कि उन बातों से फिर कर हम फिर से सच्चाई और पवित्रताई के मार्ग में चल सके प्रभु।
Yes. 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 Yes.
मैं धन्यवाद करती हूँ पिता प्रभु इस समय जितने लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं मेरे पिता और इस प्रार्थना में शामिल है और सेल्फ परमेश्वर वो प्रार्थना कर रहे हैं मेरे खुदावंद, तो होने दीजिए, आप उन्हें बहुतायत से आशीष दीजिए, आप उनकी प्रार्थना का उत्तर दीजिए प्रभु जी।
Amen. Yes, Lord.
खुदावंद आज जो समस्या लेकर आए हैं प्रभु, समस्याओं में वो दोबारा ना जाए वरन उसका समाधान वो आपसे पा सके परमेश्वर पिता।
Yes. Amen. Amen.
मेरे खुदा धन्यवाद देते हैं सुंदर वचन के लिए जिसके द्वारा आपने हमें आत्मा में बातचीत किया प्रभु कि सच में परमेश्वर कि तू मनुष्य नहीं कि झूठ बोले परमेश्वर, और तू आदमी नहीं कि तू बदल जाए मेरे प्रभु।
Hmm. Yes. Yes.
जो वायदे तूने किए हैं उन वायदों को तू पूरा करता है। जिस प्रकार याकूब की संतान से तूने वायदा किया, उसी प्रकार तूने हमसे वचनों के द्वारा आज वायदा किया है प्रभु कि तू कभी नहीं बदलेगा, तू हम पर दया की दृष्टि करता है, तू हमें कभी नष्ट नहीं होने देगा प्रभु।
Amen. Amen. Yes. Yes.
हम धन्यवाद करते परमेश्वर पिता। सच में मेरे परमेश्वर पिता, जो वचन प्रभु तूने याकूब की संतान से कहा, वही वचन तूने आज हम सबसे वचनों के द्वारा वायदा किया है प्रभु कि तू हमें कभी नष्ट नहीं होने देगा। यदि आज भी प्रभु तेरे लोग अंधकार की बातों में, नाना प्रकार की बुराइयों में लिप्त हैं प्रभु यीशु मसीह, प्रभु आज आप उन सारी बातों से उन्हें बाहर निकाले परमेश्वर पिता।
Yes. Yes. Thank you, Jesus.
आप उन्हें अंधकार की बातों से, लड़ाई झगड़े से, कलेश से, बैर भाव से बाहर निकाले प्रभु जी, एडिक्शन से बाहर निकाले प्रभु, व्यभिचार से बाहर निकाले परमेश्वर पिता, नाना प्रकार के कुकर्मों से बाहर निकाले परमेश्वर पिता।
Yes, Lord.
और प्रभु अपने लोगों को प्रभु जी एक सही जीवन दीजिए प्रभु, क्योंकि आप चाहते हैं कि आपके लोग प्रभु एक पवित्रताई के मार्ग में चले, क्योंकि प्रभु आपने हमसे तब प्रेम किया जब हम पापी ही थे प्रभु।
Yes. Yes.
आपने पापियों के लिए परमेश्वर अपने आप को दे दिया प्रभु, ताकि जो कोई तेरे नाम पर विश्वास करे वो उद्धार को पाए मेरे प्रभु।
Yes.
और धन्यवाद प्रभु, आज आप हर एक को बुलाने और ढूंढने आए हैं मेरे परमेश्वर, उसे नष्ट करने नहीं वरन उन्हें जीवन देने आए हैं प्रभु जी।
Thank you, Jesus. हाँ।
आज आप हर एक को प्रभु यीशु मसीह जीवन दे प्रभु, जो तेरे जीवन के मार्ग में चल रहा है पिता, होने दीजिए प्रभु, आप उन्हें प्रभु सहायता करें, आप उन्हें मदद करें, आप उनके संग में होइए प्रभु, कि उन सारी बातों से छूट कर वो आपकी राह में चल सके पिता।
Yes, Lord Jesus. Yes. Amen.
और ये करने में पवित्र आत्मा आप उनकी सहायता करें। आज की शाम में जो विषय लेकर, जो निवेदन लेकर आपके बेटे और बेटियां आपके सम्मुख उपस्थित हुए हैं पिता, आपने सुन लिया है, क्योंकि आपने वचन में कहा है कि मैं बहरा नहीं जो प्रार्थना ना सुन सके, और मेरा हाथ इतना छोटा नहीं कि उद्धार ना कर सके।
Yes. हाँ। Yes. हाँ। Hmm.
हाँ मेरे परमेश्वर पिता, कि प्रभु तू अपने लोगों की प्रार्थना को सुन रहा है। इस समय हर एक जन जो अपनी प्रार्थना को तेरे सम्मुख रख रहा है, यदि वो डिप्रेशन में, यदि वो दुख में, यदि वो बीमारी में, यदि वो कर्ज में, यदि वो पिता नाना प्रकार की परेशानियों में है पिता, प्रभु बच्चे बीमार है, परिवारों में सब कुछ अस्त व्यस्त, ऐसे समय में प्रभु आप उनकी सुधि लेकर उनके जीवनों में कार्य कीजिए।
Yes. हाँ। Yes.
धन्यवाद पिता।
Yes, Lord.
जब आपके लोग जॉबलेस है परमेश्वर, जब उनके पास कोई भी रोजगार नहीं पिता, और वो तेरी ओर निहार रहे हैं पिता, आप उनके साथ में होइए प्रभु। आपने वचन में कहा है मैं तेरी सहायता करूंगा।
Yes.
हाँ प्रभु, आप इनकी सहायता कीजिए प्रभु जी।
Yes.
धन्यवाद पिता। जो इस समय बीमार और अस्वस्थ हैं वो अपने सिरों पर हाथ रखें, अपने घाव पर, अपने दर्द की जगह पर हाथ रखें मेरे परमेश्वर।
Yes. हाँ।
हम अपने हाथों को बढ़ाते प्रभु, तेरा वचन कहता है तुम बीमारों पर हाथ रखकर प्रार्थना करो, वे चंगे हो जाएंगे।
Yes.
इसी समय प्रभु हम अपने हाथों को बढ़ाते प्रभु, हम नहीं वरन प्रभु तू अपने हाथ को पिता प्रभु उन पर बढ़ा मेरे प्रभु, जो इस समय रोगी है, दर्द में उनके घाव लगे हैं, चोटें हैं मेरे प्रभु, और वो बहुत ज्यादा सीरियस है प्रभु, इसी समय तेरी चंगाई का सामर्थ्य उनके शरीर में बहने लगे यीशु मसीह के नाम से।
यीशु के Yes. Yes, Lord. हाँ Yes. यीशु
वो रोग नष्ट हो यीशु के नाम से, हर एक बीमारी जाए यीशु मसीह के नाम से, हर एक दर्द जाए यीशु मसीह के नाम से, पीढ़ियों से चलने वाले रोग नष्ट हो यीशु मसीह के नाम से।
यीशु यीशु के नाम आमेन। यीशु के नाम से। Thank you, Jesus.
धन्यवाद पिता, आपने ऊपर से लेकर नीचे तक प्रभु इन्हें आपने चंगा किया पिता।
Amen.
धन्यवाद परमेश्वर, छुटकारे के लिए, चंगाई के लिए, बहाली के लिए प्रभु धन्यवाद करते हैं मेरे प्रभु। आज रात में प्रभु अपने लोगों को मीठी सुकून भरी नींद दे प्रभु। जो भी वो डरते हैं, घबराते हैं प्रभु, चिंता करते हैं, नेगेटिव थॉट्स आते हैं, गलत गलत विचारों के द्वारा प्रभु उनके लाइफ में नेगेटिविटी आती है प्रभु, तो आज इन सारी बातों से छुटकारा दीजिए, अच्छी नींद आप उन्हें दीजिए, ताकि परमेश्वर नया दिन वो आपके साथ में देख सके परमेश्वर।
हाँ Yes. Amen. Yes, thank you, Jesus.
धन्यवाद प्रभु, आपने हम सब की सुधि लिया प्रभु, हम सब के प्रार्थना का उत्तर दिया। और जितने लोग प्रभु आज की शाम में आपके सम्मुख उपस्थित हैं प्रभु, दुनिया की जिस भी छोर से प्रभु जी उस प्रार्थना को सुन रहे हैं प्रभु, वो जहां कहीं भी हैं, आप उन्हें, उनके परिवार, उनके बच्चों को बहुतायत से आशीष दे।
हाँ। Yes.
उनके जीवनों की, उनके परिवारों की समस्याओं से आप उन्हें बाहर निकालें और प्रभु तेरे राह में चलने में सहायता करें, वचन की गहराई में ले चलें प्रभु, प्रार्थना में आप उन्हें आगे बढ़ाइए प्रभु, क्योंकि तेरा आना बहुत ज्यादा निकट है परमेश्वर।
Amen. Yes. Yes. Yes.
धन्यवाद करते प्रभु जी। और पिता विशेष का प्रार्थना करते जितने भाई बहनों ने यूट्यूब कमेंट बॉक्स में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में, टेलीग्राम में, फोन कॉल के माध्यम से आज की शाम में अपने निवेदनों को दिया है पिता, एक एक निवेदन आपके सम्मुख हम रखते हैं मेरे प्रभु जी।
Yes.
आप उनके जीवनों में कार्य करें, उनकी सुधि लें प्रभु, उनके बीमारियों को, उनकी समस्याओं का आप समाधान करें प्रभु।
Yes. Thank you, Jesus.
धन्यवाद करते हैं कि आपने हम सब की सुधि लेकर हम सबसे प्रेम किया, हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर दिया।
Yes.
धन्यवाद देते हैं।
Thank you.
सारी बातों में आदर, महिमा, जलाल आपको देते हुए प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।
Amen.